महाराष्ट्र में प्याज की कीमतों में भारी गिरावट दर्ज की गई है। एक क्विंटल प्याज सिर्फ पाँच सौ रुपए में बिक रही है। प्याज के साथ साथ बाकी अन्य फसलों के रेट में भारी कमी आई है। पुणे जिले के कुभारवलन गांव में एक किसान को सौ किलो बैगन के महज छियालीस रुपए मिले हैं। सब्जियों के सही दाम ना मिलने से किसान परेशान और बेहाल है। हाल ही में सोलानपुर के एक गांव को आठ सौ किलो प्याज के लिए दो रुपए का चेक मिला था। अब पुणे जिले के पुरंदर तालुका के कुभारवलन के एक किसान को सौ किलो बैगन के लिए केवल छियालीस रुपए का चेक मिला है। बैगन पर इतनी कम कीमत मिलने से आक्रोशित किसान ने अपनी ग्यारह बीघे में लगाई गई फसल को उखाड़कर खेत में फेंक दिया। इससे पहले पुणे जिले के इंद्रापुर तालुका के तकरार रावड़ी गांव में गोभी के दो रुपए दाम मिलने से नाराज किसानों ने गोभी की फसल पर ट्रैक्टर चला दिया था। पुरंदर तालुका के कुभारवलन के किसान ऋषि चवटे ने तीन महीने पहले ही अपने खेतों में बैगन की फसल लगाई थी। इसमें उन्हें तकरीबन छप्पन हजार करोड़ रुपए का खर्च आया था। ऋषि ने जब सौ किलो बैगन पुणे के गुल टेकड़ी मंडी में भेजे तो उन्हें सारा खर्च काटकर सिर्फ छियालीस रुपए मिले। ऋषि चिपटे बताते हैं कि तकरीबन तीन महीने पहले हमने बैगन के पौधे लगाए थे, तकरीबन छप्पन हजार रुपए खर्च किए। जब बाईस तारीख को पुणे के गुलटेकड़ी मंडी में बैगन भेजा गया तो दो दिन बाद मार्केट से सौ किलो बैगन के महज छियालीस रुपए मिले। पहले मुझे लगा कि गलती से मुझे इतने कम पैसे मिले, लेकिन जब मैंने व्यापारी से पूछा तब मुझे बताया गया कि सौ किलो बैगन के छियालीस रुपए मिले हैं। बाजार में बैगन चालीस से पचास किलो तक बिक रहा है। वहीं किसानों को तीन रुपए से कम दाम मिल रहा है।